हम स्पक्षी जैसा बदलने वाला कउवा एक समय की बात था एक जंगल के नदी में हम स्पक्षियां तेहरते थे और इस नदी के किनारे एक बड़े से पेड़ के ओपर कउवे रहते थे रोज हर एक कउवा खाना डूनने चले जाते थे लेकिन एक कववा उन हम स्पक्षियों का कुपसूरत चेरा और बंकों को देखता जलता था अरे यार इन हम स्पक्षियों को तो देखो कितना सफेद और कितना कुपसूरत दिख रहा है और मुझे देखो कितना गदा और काला दिख रहा हूँ मेरा नसीव ही कराब है ऐसा कहकर हर रोज उदास होता था एक दिन उस कवा को एक मूर्ग उपाया आया उन हम स्पक्षियों की तरह चोड़े-चोड़े पौदे काकर और रोज पानी में तेर कर अच्छे से अपना पूरा जीवन बिताना चाहता था ऐसा मूर्ग की तरह सोचा और उस मूर्ग सोच को अपनाते हुए रोज विचित्र प्रायत्म करता था और ऐसे ही एक दिन सफेद रंग में डोग कर उठ गया और पूरा सफेद दिखने लगा हवा में उन्ने की बज़ा पानी में तेहना शुरु दिया उस कवे की इस हवस्ता को देखकर एक हमस पक्षी ने ऐसा पूचा दोस्त मैंने तुम्हें यहां का वीडी नहीं देखा हाँ हाँ मैं दोसरे शहर से इस हदी के पास आया हूँ यहां सब लोग मझे देखकर यह देखो यह हमस पक्षी कितना कुपसुरुत है करके विरकोट तखरीख करते थे ऐसा उस कवे ने अपने आपको जूटा तारिफ दिया लेकिन उस कवे को टेहरना नहीं आता था इसलिए वो कभी-कभी उस पानी में बूटकर कश्ट सेता था और उसको पौदों को खाने की आदद भी नहीं था इसलिए उन पौदों को वो खान नहीं पाता था फिर भी उस कवे में हम स्पक्षी की तरह बदलने के लिए जिद पकड़कर बहुत कश्ट देते हुए प्रहत्न करता था लेकिन वो हम स्पक्षी की तरह कभी भी नहीं बन पाया और उल्टा पूरा शेरिल का ताकत को बैटा और भी कुरूप और बुरा दिखने लगा उस कवे के रूप को बैटकर हम स्पक्षी ओन ने भी मज़ाब उड़ाना शुरू किया और उस कवे ने भी सबग सीखा कि और उस कवे ने सबक सीख कर पानी में दो बार दोप कर अपने असली रूप में आ गया और उड़ते हुए पेड के उपर चला गया इस कहानी का नीती ये है कि दूसरों को देखकर जलने से हमको ही बहुत कष्ट सेना पड़ेगा जानवरों की भुद्धी एक जेंगल में सारे जानवरों के महराच शेर है सलहा देने वाले चुवाक कवे और बेडिया थे एक दिन ये तीन जेंगल में गूम रहे थे तब एक नादान घदा दिखा उसके पास जाकर तुम काउन हो इस जेंगल में क्यों आए भेडिया ने कहा तब घदे ने बोला मेरे मालिक के कपड़ों कबूच ना उटा पाते हुए उसकी जंजट बरदाश्टा करके मैं वहाँ से बाग करा गया अब मेरा कोई दिशा ही नहीं मुझे आश्रे दे के पुन्य कमालो अच्छा धरूमत तुमें हमारे वर्ग में ले लेंगे हमारे महराज बहुत अच्छे है उन्हें बूलकर तुमें अच्छा खाम भी दिला देंगे हमारे साथ आओ गदे के मानने पर वह तीन उसे लेकर शेर के पास पहुँच गए प्रेवू ये उसके मालिक की जंजट परदाश्टा करते हुए बाग कर जंगल में आ गया अच्छा बल्वान और पुतिमान है तो बेडिये ने कहा सीधा साथा स्वबाव का है तीनों के तीन गदे की बहुत तारिफ कर रहे थे उसके सलहदारों के मुझ से बहुत तारिफ सुनने पर शेर ने गदे को काम पर रख लिया एसे ही दीरे दीरे गदे का स्वबाव शेर को बहुत अच्छा लगने लगा उसने गदे को करीबी दो समझ कर उस जंगल के मंत्री बनाया कल के आई हुई गदे को मंत्री बनाने के वज़स से जलने वाले बेडिया, चुहा और खावा गदे से नफरत करने लगे समय देखकर उसे हानी पहुचाना चाते ते एक बार शेर बीमार हुआ तक तक शिकार करते हुए राज में सबको खाने लाने वाले महराज की स्तिती खराब थी इसी बात को लेकर गदे को हानी पहुचाने के लिए तो वे चुहा और बेडिया ने साजिस रची उनके साजिस के हिसाब से महराज, आपके बुक की परशानिकों मैं देख नहीं पाऊंगा आप जैसे प्रभु को उप्योग ना होने वाला ये शरीर इख्या मुझे खाकर आपकी भुक को मिटाईए तब शेर ने कहा तुम जैसे चोटे जानवर से मेरा भुक मिटेगा क्या तुमारा मास मेरे एक दाद के नीचे के लिए भी काफी नहीं होगा तो बेडिया ने बोला प्रभु मुझे मार कर आपके भुक की बादा को थन्डा करो चाहे कितना भी भुक से होने पर भी तुमारे जैसे अशुद जानवरों को मार के खा सकता हूँ क्या खुटे लोम्डिया बेडिया ये सब जानवर नीच होते है तुम्हे मार के खाने से अच्छा तो एसे ही भुका मर जाओ बोला शेर ने तुरंट चुहे ने कहा मुझे खालो इतने वर्से आपके सीवा की मैं आपको भुक से तड़क कर मरते हुए ने देख सकूँगा तब शेर ने कहा की ओई तब देखा है तुम्हे तुम जिसे फिट्टी जानर को मेखा ना ना बिल्कुल ने खाऊंगा फिर घरे के बारी आई महराज के पास जाके महराज शेर मेरा शेर पवित रहे मेरे भुक से आपका बुरा बुक मिड़ जाएगा इसलिए बिना संदेय किये मुझे खाईए विश्वास गात ना कर पाते हुए हिचकिचा रहा था महराज आपने तो हम तीनों को खाने से मना कर दिया ठीक है ना इसके प्रात्ना को स्विकार करके अपनी भुक को मिटाईए कवे ने भी उसके भातों का समर्तन किया भुका शेर उनकी बातों में आ गया और मान लिया शेर तुरंट घदे पे पंजा लड़ा कर मार के मास खाके उसकी भुक को मिटा लिया बेडिया चूहा और कवे ने जश्न मनाया इस कहारी के द्वारा हमें यह सीक मिलता है कि दुष्टों से मित्रिथा नए करना चाहिए पिंजरे में कैद शेर एक दिन जंगल के पास वाले तलाब में पानी नहा कर एक पंडित वापस घर जा रहा था रास्ते में उसने देखा कि पिंजरे में एक शेर कैद था वो कहने लगा पंडित जी आप बहुत बड़े महान पंडित दिखाई देते हो मेरा घरा प्यास से सूख रहा है कृपिया करकर इस पिंजरे का दर्वाजा खोल लोगे ताकि मैं तलाब पर जाकर पानी पीकर वापस आ जाओंगा शेर जी शायद तुमने मासूम गाओं के जानवरों का शिकार किया होगा इसलिए गाओं वालों ने तुमें इस पिंजरे में बंद कर दिया है अगर तुमें मैं इस पिंजरे से छुडाओंगा तो गाओं वाले मुझे नहीं छोड़ेंगे और एक खत्रा भी हो सकता है जैसे ही मैं तुम्हारा इस पिंजरे का दर्वाजा खोलूँगा तुम मेरा ही शिकार कर लोगे मुझे माफ करो, मैं तुम्हारी कोई साहेता नहीं कर सकता नहीं नहीं, मैंने किसी मासूम जानवर का शिकार नहीं किया है मैं खसम खाता हूँ, मेरी बात पर यखीन करूँ पंडित जी, अगर आप मेरी मदद करोगे, मेरी जान बचाओगे तो भला मैं क्यों आपकी जान लूँगा अगर तुम दर्वाजा खोल दोगे, तो मैं खसम खाकर कहता हूँ तलाप पर जाओंगा, पानी पीकर वापस आ जाओंगा और फिर इस पिंजरे में बैठ जाओंगा शेर की बाते सुनकर उसे दया आने लगी ये शेर तो खसम कह रहा है कि तलाप पर जाकर वापस आकर ये पिंजरे में बैठ जाओंगा चलो इसकी बात मान लेता हूँ, दर्वाजा खोल लेता हूँ इतना कहकर वो पिंजरे का दर्वाजा खोलने लगा जैसे ही दर्वाजा खुल गया, शेर खुशी से दहारता हुआ बाहर आ गया आते ही उसने पंडित पर हमला किया शेर कहने लगा तब पंडित को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो बच्ताने लगा पंडित गुसे से शेर को कहने लगा ची, तु जंगल का राजा है, अपने किये वे वादे पर ही नहीं ठीका तुम इंसान लोग, हम जानवर और पेड़ों का कितना लुखसान कर रहे हो ये एक मेरा अभी प्रह नहीं है सारे जंगल के जानवर और पेड़ों का अभी प्रह है तुम अगर चाहे तो जाकर पेड़ों से और जंगल के चानवरों से जाकर पूछो अगर उन में से एक भी कहे दे कि तुम सही हो, तो मैं तुमें जीविच छोड़ दूपा इशेर ने अपने पंजय पंडित से हटा लिये, वो तुरंत एक पेड़ के पास गया और कहने लगा तुम इंसान लोग सच में निर्दे हो, पहले मेरे फल खाते हो, फिर मेरे पत्र तोड़ लेते हो, फिर मेरे टहनिया और मेरे लकड़ी काट कर लेकर जाकर जलाने में इस्तेमाल कर लेते हैं इंसान तो कुछ भी करने पर पाप नहीं लगीगा आम के पेड़ ने जवाब दिया, आम के पेड़ की बाते सुनकर पंडिक उधास हो गया, आगे से एक घदा उसकी तरफ आ रहा था गधे का जवाब सुनकर वो और ज्यादा उधास हो गया, तब उसे रास्ते में और जानवर मिले, किसी ने उसका साथ नहीं दिया देखा, तुम इंसानों का किसी ने भी पक्ष नहीं लिया, अब मुझे तुम्हें खाने से कोई नहीं रोक सकता, और मुझे पाप भी नहीं लगेगा पंडित के जीने की आज सब खतम हो चुकी थी, तब ही वहाँ से एक लोमडी जा रही थी ठीक है, मैं तुम्हें एक और अफसर देता हूँ, इस लोमडी ने अगर तुम्हारा पक्ष लिया, तो मैं तुम्हें जीवी छोड़ दूँगा जैसे ही शेर ने लोमडी को देखा, तो शेर ने उसे अपने पास बुलाया लोमडी तुरंट शेर के पास आ गई, और सब कुछ गौर से देखने लगी चतुर लोमडी को समझ आ गया था कि कुछ तो गड़बर है हाँ, आत्मी किस मभाव के बारे में मुझे भी बहुत गुस्सा है लेकिन यहां क्या हुआ है मुझे आराम से बताओ और मीरे सवाल का सही सही जवाब दो पहले पंडित ने कहा, कैसे वो तलाब में पानी नहा कर वापस घर जा रहा था और उसे शेर को देखा, शेर और उसके बीच हुई बाते, सब कुछ उसने लोमडी को बता दिया जल्दी कहो, मुझे भूक लग रही है उसी के कारण उसे बहुत ज़ादा गुसा आ रहा था शेर महाराच, आप इतने बड़े हो, और ये पिंजरा तो इतना चोटा है आप इस पिंजरे में गए कैसे थे, मुझे तो इस बात पर विश्वास ही नहीं हो रहा तुमारे जितना मुर्ख जानवर मैंने आज तक नहीं देखा ठेरो, अभी दिखाता हूँ तो भी, मैं वापस पिंजरे के अंदर जा रहा हूँ इतना कहकर वो पिंजरे के अंदर चला गया जैसे ही वो पिंजरे में गया, पिंजरे का दर्माजा बंध हो गया ये देखकर लोमडी को बहुत हसी आए पंडित जी, अब आप निश्टत होकर घर वापस चले जाईए पंडित ने उसे धन्यवाद कहा इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि कभी-कभी अकल से काम लेने से बड़ी से बड़ी मुश्किल को हराया जा सकता है